हाँ जी नुश्कार क्या आल है वही सबके चलिए कल तो आपका एक्जाम है वही पहले तो उसके लिए बहुत सारी शुब काम नहीं अच्छे से दीजेगा टेंशन फ्री होके दीजेगा और बिल्कुल बढ़िया रिजल्ट आएगा सबके दुआएं और सबका साथ आपके सा और खुद में आपका साथ आपके साथ होना चीह कर ताकि आप टेंशन नहीं लो लेकिन बेटा उससे पहले न क्योंकि इंग्लिश पेड़ागोजी का एक most important topic है जो मैंने अभी तक नहीं पढ़ाया बर last note the least वो इतना important होगा कि वो ना किसी chapter के साथ तो नहीं आता लेकिन ज यहां हम words की बात कर रहे हैं तो यह होते कि यहां जरा समझो आपने अभी तक देखा होगा कि आपके सामने एक word आया होगा lexical word अगर आपने previous question paper soul की होगे तो यह ना पूरा सबसे most important है इसी से सबसे ज़्यादा सवाल आते हैं अच्छा lexical के बाद आपने कहीं पढ़ा कहीं पर पढ़ा होगा site word आपने कहीं पर पढ़ा होगा function वर्ड आपने कहीं पर पढ़ा होगा rhetorical call word और बिटा अगर कहीं पर आपने द्यान से देखा तो cohesive device के नाम से भी आपने पढ़ा होगा device अब जरा क्या-क्या चीज़े कैसे काम करती है जरा एक बार समझ लो क्या हो देखो यह lexical आएगा आप तुम्हें पता नहीं यह lexical क्या है content क्या है एक बार ना जो भी वर्ड सामने आ रहे हो ना वो यह देखो कि आपके practical life में कब कब और कैसे कैसे आपके सामने आते हैं तो जरा समझो पहले basic मैंने ना कहीं से क्या किया कि दो नाम लिखे और दो नाम लिखने के साथ मैंने लिखा दिक्षा एंड पृति यह दो नाम है तो आपको ना दो नाम दिख रहे होगे कि नहीं दो लड़कियों के नाम है या अगर मैं यहाँ पर लिख दू राम एंड रावन आपको यह भी दो नाम दिख रहे होंगे आप अगर दियान से देखोगे तो जैसे ही ये बच्चे का नाम आए या इस बच्चे का नाम आए ना तो आपके दिमाग में ना किसी से यार किसी लड़की का नाम हो गए और अगर ये आ रहे हैं यार इन दोनों लोगों को तो मैं जानता हूँ इसका मतलल लेकिन बीच का एक जो वर्ड है ना ये मैं नहीं जानता है यार ये एंड कोन है मेरे सामने तायनी देखेगा आप जो पढ़ते हैं अगर मैं theoretical जाओ तो it will take time और उसमें आप confused हो जाएंगे तो ये वाले वर्ड मैं बिल्कुल short में समझा रहा हूँ जिसमें कोई भी grammar वाला पार्ट नहीं है इसका मतल बिल्कुल इपीजी समझना देख बटा यहां दे लिखा है एक वर्ड content है हो रही क्या है function छोड़ दो देखो अगर दिक्षा नाम लिखा है और प्रिती नाम लिखा है ना तो अगर ध्यान से देखोगे क्या बोलना हूँ मैं ध्यान से देखोगे तो इसमें आपको जो पैचान आरियस का मतल यह ना noun है भई name है तो इसका मतल क्या है noun है और यह जो राम है यह भी क्या है noun है और ये भी क्या है noun लेकिन जो end है वो noun नहीं है आप उसे किस तरह ले लेंगे conjunction की तरह अच्छे एक बात सोचो अगर मैं इस चीज को बिल्कुल ही छोटा कर दू जो चीज अपना authentic meaning रखती है जिसके बारे में आप कुछ explain कर सकते है बिटा याद रखना वो वाले word कहलाते है content word क्या कहलाते है content word और जो content word होते है वो ही क्या कहलाते है lexical word किताबों में आपको definition मिलेगी जितने noun होते, pronoun होते ये सारी चीज़े क्या lexical मैं कहता हूँ से उचको आप भूल जाओ बिल्कुल साइड में हम तो सीधा ध्यान रखेंगे भाई कि जिसकी अपनी जान पैचान है वो क्या कहलाएगा content और जो content है वो ही क्या कहलाएगा lexical we can say one more those words who have some independent meaning according to dictionary कि कोई भी ऐसी चीज़ जो dictionary के हिसाब से अपना authentic meaning रखती है इसका मतलब या तो lexical कहलाती है और क्या है content आपके exam में last previous paper में आया था सवाल ने का which one is a lexical word which one is a lexical मैं short में लिखना हूँ बेटा lexical word और जो इन्होंने option दिये तो option क्या थे सुननो पहले वाला option था a दूसरे वाला option था n तीसरे वाला जो option था वो ख्याद और जो d वाला option था मेरे वो था love देख मैं रच्चे जिसको पता था उसका भी answer ठीक था जिसको नहीं बता था उसका भी क्यों क्योंकि लोगोंने reasoning लगाई a and a को हटाया और बचाया क्या love लेकिन मैंने अभी तुमसे क्या बोला those words who have some independent meaning according to dictionary तो इसका भी अपना meaning होता है बेटा वो ही क्या क्या लाता है lexical तो अगर किसी option में आ जाता है something आ जाए, nothing आ जाए उसके बाद however आ जाए और principle आ जाए तो इसका मतलब चारों में से सबसे ज़्याद authentic independent meaning किसका है principle तो मेरा answer क्या होगा principle तो इसका मतलब जो lexical होगा वो ही क्या क्या लाएगा content इससे जादा जानने की जोरत नहीं लेकिन तुम बीच में एक चीज देखोगे जो नाम आया है यह क्या है end है अब अगर end है तो end इन दोनों को क्या कर रहा है जोडने का काम और जो जोडने का काम करता है हम English grammar वोसे किसका नाम देते हैं conjunction का लेकिन conjunction के लाव जोडने काम prepositions भी करती है आप punctuation भी करते हैं तो इसका मतलब आप नहीं सी जो को छोड़ो कि क्या conjunction preposition punctuation छोड़ो मैंने क्या बुला बेटा जो जोडने का काम करेगा तो इसका मतलब वो हमेशा जो क्या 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 क् Lexical के लिए अगर आता है जैसे माल लो कि तुम लोगों के सामने option आया एक B, C और D ये वाला अब किसे ने आप से ये कहा कि आपके सामने किसे ने word दिख दिया यहाँ पे मतलब English लिखा ठीक है यहाँ पे किसे ने आपके सामने लिख दिया भई T लिखा किसी ने आपके सामने fail लिखा और किसी ने आपके सामने लिख दिया और और आपसे पूछता है which one is a function word क्या पूछता है function word तो अगर ध्यान से देखोगे तो इसका भी मतलब है इसका मतलब है तो इसका भी मतलब लेकिन मैंने क्या बता है जो जोडने का काम करेगा जोडने का मतलब बेटा यह नहीं कि बस वो जोड़े प्लस ही जैसे राम एंड शाम भी तो राम और शाम भी कर दोगे तो इसका मतलब जो और हो हमारा क्या कहलाएगा function word और जो मैंने कहा function word होंगे वो ही क्या कहलाएगी इसका मतलब लेक्सिकल क्या थे जिनका अपना authentic meaning होता है और जो function होते हों क्या करेंगे जोडने का काम आज़ो ज़रा यहां तक तो इसके बाद ही हुआ अपना सवाल के साथ ना अगर आगे बढ़के देखे तो एक word क्या मिला है site word और एक word क्या है rhetorical ये भी समझ लो ज़रा site word और rhetorical word क्या होता है देख मेरोटर जैसे site है तो इसका मतलब site का किसी चीज को न देखते ही इसका मतलब बहुत सारे word आपके life में ऐसे आते हैं जिनका देखते हैं आपको meaning समझ में आ जाते हैं जैसे अगर मैं तुमसे lexical का पूछ तुम बता दोगे लेकिन अगर मैंने तुमसे अभी पूछा ना rhetorical का और तुम्हें इसका number नहीं पता है इसका मतलब नहीं पता तो इसका मतलब ये तुमारे लिए site word नहीं है site word those word who can identify without any complicated analysis की कोई भी ऐसा word जो without किसी complications के मतलब आप बता सकते हैं वो हमेशा क्या होगा site word जैसे अगर किसी ने आप से पूछा कि बताईएगा cat का मतलब क्या होता है तो आप cat का मतलब देखते ही बता देगे दिमाग में बिल्ली है लेकिन हो सकता है किसे के सामने एक word आजाए fits अगर fits का मतलब पता है तो ठीक है नहीं पता तो इसका मतलब सोचेगा तो इसका मतलब complicated analysis त आप देखते ही बता देते हैं वो क्या कहलाता है side exam में कभी भी किसी भी तरीके से side के option नहीं आ सकते क्यों क्योंकि यह इसले क्योंकि किसकी इतनी vocabulary यह कोई भी नहीं जानता तो इसका मतलब इसकी क्या है definition तो बेटा side word वो होंगे जिनको आप देखते ही क्या कर लेता है सामने एक word बचा क्या है rhetorical अब जो rhetorical word होता है यह वो होता है जिसके लिए जवाब की जरुरत नहीं होती मतलब कोई सामने वाला आपसे कैसा सवाल पूछ लेता है जिसका सवाल के साथ इसका जवाब भी छिपा होता है और इसको समझाने के लिए best example यह जैसे आप के सामने कोई आ जाते हैं और गाड़ी से आपने उसको ठोक देते हैं मतलब इसको टकर लग जाते हैं और लगता ही ना सामने वाला आपको निकलते बोलता है अंदा है क्या अब यार अंदा है तो गाड़ी कैसे चला रहा होता लेकिन सामने वाले ने बुला या आपकी हम देखे होंगी जिस वज़े से क्या वो लाय पागल है तो इसका मतलब इन सवालों का सामने वाले जिसको बोल गया है ना उसके पास कोई जवाब नहीं होता इसका मतलब पूछने वाले ने सवाल भी दे दिया और पूछने वाले ने क्या दे दिया जवाब तो जिन चीजों तो उसमें से related कुछ question भी जल्दी समझ जाओगे अब एक बेटा word छुट गया इसमें minimal pair minimal pair अब minimal जो pair है ना नाम से ही सोचो mini, mini का मतलब क्या होता है छोटा तो आपने ना बोध बार देखा होगा जैसे आपके सामने ना किसे ने लिखा था आप ना गर पे बोलते हैं चाय वाई यही वाला example क्लास में भी दिया जाता है इसलिए कि देखो कि चाय के साथ वाई के साथ तो अगर आप यहां से चाय हटा दो यहां से बाद तो यहां आए और यह वाली feeling आती है इस बात को छोड़ो English में आजाओ अगर आपने एक तरफ लिखा है at दूसरी तरफ भी at तो इन दोनों को pronunciation फिलाल क्या होगा same लेकिन मेरे बट्टे अगर इसके सामने लगा दू R और इसके सामने लगा दू C तो इसका अंदर pronunciation बदल जाएगा और क्या बन जाएगा इसी तरह अगर एक चीज और देख लिया जाएगा जैसे आर्क अब अर्क है तो इसका मतलब आगे कुछ भी लगाओ देखो आगे क्या लगाओगे M तो बन जाएगा क्या मार्क अगर यहाँ पे लगाओगे तो क्या बन जाएगा पार्क पी को अटाक है अगर मैं कहा दू भाई एक ओ आर्क बनाना हो तो क्या बना सकते हैं डार्क तो इसका मतलब देखो जैसे ही पहले वाला लेटर चेंज होता है वैसे इसका पन्नंशेशन भी क्या है बदल जाता है तो सामने वाला तुमसे पूछ लेगा what is the meaning of minimal pairs या minimal pairs is used for कि minimal जो pair है वो किसले इस्तमाल किये जाते हैं तो याद रखेगा वो हमेशा ना pronunciation के लिए क्या है यूज किये जाते हैं तो एक बार इसका brief में समझाते हूं ताकि याद रहे most important वाल या lexical और content क्या करते हैं जिनका अपन authentic क्या होता है meaning इसका मतलब option चार option में से कोई एक option ऐसा होगा जिसका अपना independent meaning होगा तो इसका मतलब वो क्या कहला है गगा lexical चार option ऐसे आजाएं जिसमें से एक option किसी चीज को जोडने का काम करता है तो जोडने का काम के लिए कोन आ सकता option में preposition आ सकता है conjunction आ सकता है तो इसका मतलब क्या होगा function और cohesive बेटा site का क्या बता है कोई भी ऐसा word जिससे देखते है उसका मतलब आपके सामने आ जाए तो इसका मतलब क्या क्या लाएगा site word जिससे सोचने के लिए दिमाग लगाने की ज़्यादे ज़रत नहीं जैसे कल exam में जाओगे जिस सवाल का जवाब पता है उसको tick कर दोगे तो इसका मतलब side question है और जिसका नहीं पता तो इसका उसके लिए दिमाग लगाना पड़ेगा और rhetorical क्या बता है जिन सवाल की जवाब के लिए ज़रत नहीं हो answer need की ज़रत नहीं होती वो क्या कहलाते है rhetorical और last matter क्या वो था minimal minimal मतलब चोटे चोटे वर्डों का ऐसा एक pair जिसमें लेटर अगर first वाला change हो जाए तो उसका pronunciation क्या है बदल जाता है इसलिए minimal page किसके लिए use के जाएंगे pronunciation के लिए चलिए thank you so much for watching अब all the best again for tomorrow exam बढ़िया से दीजेगा, tension free हो के दीजेगा मिलते हैं exam के बाद आपके answer की के साथ तब तक के लिए एक video और आएगा जिसमें आपको English pedagogy के 15 best questions लेके आ रहे हैं तब तक के लिए bye bye take care have a good day